नमस्कार दोस्तों, जय हिंद, वंदे मातरम। मैं आपके साथ jaiswal sir, आप सभी का स्वागत अभिनंदन है टीटी फैमिली शिक्षकों के परिवार Jaiswal Coaching Center पर, पावर्ड बाय शिक्षा ही प्रकाश है। साथियों, बात करेंगे पर्यावरण अध्ययन प्रैक्टिस पेपर की बात करेंगे। 31 यह प्रैक्टिस पेपर है, मॉडल पेपर है, अभ्यास प्रश्न पत्र है आपके सिलेबस के अकॉर्डिंग by jaiswal sir. जी हाँ साथियों, इस महत्वपूर्ण प्रैक्टिस पेपर पे हम उन 30 महत्वपूर्ण प्रश्नों की बात करेंगे। जिस तरह से आपके एग्जाम का लेवल है और एग्जाम का लेवल देखते हुए 30 प्रश्न यहाँ पे सिलेक्टेड किए गए हैं और जिस जिस टॉपिक पे प्रश्न आ रहे हैं उसी टॉपिक पे इस प्रैक्टिस पेपर को तैयार किया गया है। बहुत ही मेहनत के बाद यह प्रैक्टिस पेपर तैयार हुआ है, तो इस मेहनत को आप लोग यूज कीजिए। इन प्रश्नों को यहाँ पे अपना अपना फीडबैक करके बताइए। और इसके पहले अगर आपने प्रैक्टिस पेपर नहीं देखा तो आई बटन पे लिंक मिल जाएगी, सारे प्रैक्टिस पेपर अटेंड किएगा। और क्योंकि जितने हम प्रैक्टिस पेपर कर रहे हैं आप लोगों से फीडबैक मिल रहा है कि ईवीएस में 60% ल-, के लगभग आपके पर्यावरण, अ, पेपर पे जो है प्रश्न हमारे रिपीट हो रहे हैं क्लास के जो हमने किया है। और जो बाल विकास है लगभग 70 से लेके 75% जो तो, अ, तक जो है इ-, इसी प्रकार के लेवल के प्रश्न जो है पूछे जा रहे हैं या इनसे संबंधित प्रश्न पूछे जा रहे हैं। तो प्रैक्टिस पेपर जरूर अटेंड कीजिएगा। चलिए शुरुआत करते हैं। पहला प्रश्न स्क्रीन पर है और जान लेते हैं 30 में से आप लोगों का फीडबैक क्या है। पहला प्रश्न पूछा जा रहा है कि भारत की प्रथम महिला अंतरिक्ष यात्री कौन थी? सुनीता विलियम्स, कल्पना चावला, सरिता बंडला या इनमें से कोई नहीं। तो एक ही सभी जानते हैं, भारत की प्रथम महिला अंतरिक्ष यात्री अगर पूछा जाता है तो कल्पना चावला आ जाएगा। ठीक है, जी हाँ, बी ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा। और ये पूछा जाता है कि भारत की, ए, जो है, ए, रहने वाली या भारतीय मूल की अमेरिकी जो है अंतरिक्ष यात्री, फिर आपका सुनीता विलियमसन की बात करेंगे। दूसरा प्रश्न जो दिया गया है कि किस राज्य ने पवन ऊर्जा विकसित की है और उसका नाम है गुजरात, कर्नाटक या शिवालिक या आंध्र प्रदेश। जी हाँ, जिस राज्य ने पवन ऊर्जा को विकसित की है वह राज्य और कोई नहीं है, गुजरात राज्य की बात करेंगे। पहला ऑप्शन सही हो जाएगा। डायरेक्टली क्वेश्चन और आंसर करेंगे आज के इस प्रैक्टिस पेपर पर। सभी कमेंट कीजिएगा। प्रत्येक भाई बहन गृहिणी जिनका सपना है गवर्नमेंट टीटी एग्जाम को फतेह करना, सिलेक्शन को 101% पक्का करना, जी हाँ, सभी कमेंट कीजिएगा। तीसरा प्रश्न है, राष्ट्रीय राजमार्ग वन ए जो लेह को दर्रा होते हुए कश्मीर घाटी से जोड़ता है। ठीक है, तो राष्ट्रीय राजमार्ग जो वन ए है ये लेह को जो है किस दर्रा से होते हुए कश्मीर घाटी को जोड़ता है। देखिए यह प्रश्न नहीं पूछा जा रहा है कि किससे जोड़ता है, ठीक है, इसी टाइप के प्रश्न एग्जाम पर पूछे जा रहे हैं कि राष्ट्रीय राजमार्ग जो वन ए है वह लेह को किस दर्रा से होते हुए कश्मीर घाटी को जोड़ता है, तो वह आपका जोजिला दर्रा। जी हाँ, राष्ट्रीय राजमार्ग जो वन ए है लेह को जो है कश्मीर घाटी से जोड़ता है, लेकिन किस दर्रा होते हुए, तो आपका जो जोजिला दर्रा है। बी ऑप्शन सही कर लीजिएगा।
चौथा प्रश्न दिया गया है कि निम्नलिखित में से किस राज्य में टिप्पानी एक प्रसिद्ध लोक नृत्य है? बिहार की बात करेंगे, पश्चिम बंगाल, गुजरात, राजस्थान की। जी हाँ, सभी कमेंट कीजिएगा। टिप्पानी जो किस राज्य की एक प्रसिद्ध लोक नृत्य है, यह गुजरात राज्य है जिसकी टिप्पानी एक लोक नृत्य है जो कि प्रसिद्ध भी है। तो यहाँ पे आप लोगों का सी ऑप्शन सही हो जाएगा। सभी कमेंट कीजिएगा। जी हाँ, प्रत्येक भाई बहन पाँच सेकंड, सेकंड के लिए आपको समय दे दिया जाता है, वक्त दिया जाता है प्रत्येक प्रश्न का फीडबैक करने के लिए। पांचवा प्रश्न है, स्कर्वी किस विटामिन कमी से होता है? बहुत ही आसान सा प्रश्न है और आज के विटामिन से प्रश्न शायद नहीं पूछे गए हैं आज के पेपर पर, और एनालिसिस अगर आपने नहीं देखा तो ज़रूर देख लीजिएगा आज का क्या क्या टॉपिक पर प्रश्न पूछे गए हैं। स्कर्वी जो है आपको जो दिया गया है प्रश्न कि स्कर्वी किस विटामिन की कमी से होता है, तो सभी को पता होगा विटामिन सी के कमी से होता है। ठीक है, रिकेट्स जो होता है सभी लोग बताइए रिकेट्स किस विटामिन की कमी से होता है, नीचे कमेंट करके बताइए। जी हाँ, रिकेट्स खून का थक्का ना जमना सभी को पता होगा, विटामिन के की बात करेंगे, लेकिन रिकेट्स किस विटामिन की कमी से होता है सभी नीचे कमेंट बॉक्स में फीडबैक करके बताइएगा। छठा प्रश्न दिया गया है कि कौन सा रोगाणु जल जनित रोग ई कोलाई फैलाता है, प्रोटोजोआ, परजीवी, जीवाणु या विषाणु की बात करेंगे। तो ऐसा प्रश्न जो दिया गया है, ऐसा ऑप्शन जो रोगाणु जल जनित रोग ई कोलाई फैलाता है वह और कोई नहीं जीवाणु कहलाता है। जी हाँ, ऐसा रोगाणु जल जनित जो रोग ई कोलाई फैलाता है और कोई नहीं जीवाणु की बात करेंगे, ऑप्शन नंबर सी की बात करेंगे। सातवां प्रश्न है साथियों, केरल के समुद्री तट के रेत में भरपूर मात्रा में क्या पाया जाता है? कैल्शियम, रेडियम, थोरियम, मैग्नीज की बात करेंगे। तो केरल के समुद्री तट की रेत में भरपूर मात्रा में क्या पाया जाता है? तो भरपूर मात्रा में थोरियम पाया जाता है। जी हाँ, केरल के समुद्री तट की रेत में भरपूर मात्रा में थोरियम पाया जाता है। सी ऑप्शन साथियों सही हो जाएगा। आठवां प्रश्न है, बेहतरीन प्रश्न है, सिलेक्शन वाला प्रश्न है, संभावित प्रश्न है कि पश्चिमी व पूर्वी घाटों का मिलान कहाँ होता है? नीलगिरी की पहाड़ियों में, कार्डमम की पहाड़ियों में, पालनी की पहाड़ी में या अन्नामलाई की पहाड़ियों पर होता है। तो पश्चिमी व पूर्वी घाटों का जो मिलन कहाँ पर होता है? सभी जानते हैं नीलगिरी की पहाड़ियों पर। जी हाँ, पश्चिमी व पूर्वी घाटों का मिलन जो है नीलगिरी की पहाड़ियों पर होता है। पहला ऑप्शन जो है यहाँ पे आप लोगों का सही हो जाएगा। सभी कमेंट कीजिएगा। जी हाँ, आपके प्रत्येक कमेंट का इंतजार रहता है, आपके प्रत्येक फीडबैक का इंतजार रहता है। jaiswal sir आप सभी का स्वागत अभिनंदन करते हैं और आप सभी के माता पिता को प्रणाम करते हैं। जी हाँ, सभी कमेंट कीजिएगा। जी हाँ, जय हिंद, वंदे मातरम, इंकलाब जिंदाबाद। एग्जाम को फतेह करना है, आपका कमेंट सर्वोपरि है।
जी हाँ साथियों, पहली महिला जो ओलंपिक में व्यक्ति ट्रैक घटना के लिए अर्हता हुई है, PT Usha, MD Valsamma, Shiny Abraham, Aarti Shah. हो सकता है आपने ये प्रश्न भी ना सुना हो और ऐसा नाम भी ना सुना हो। तो पहली महिला जो ओलंपिक में व्यक्ति ट्रैक घटना के लिए अर्हता हुई हैं वह आपकी है एमडी वालसमामा। ठीक है, बी ऑप्शन सही हो जाएगा। और आज हमने डिफिनेशन लेकर नहीं आया है, आंसर में डिफिनेशन में ज़्यादा टाइम भी हो जाता है और डिफिनेशन वाली अगर प्रैक्टिस पेपर चाहिए तो कमेंट कीजिएगा, अगली प्रैक्टिस पेपर डिफिनेशन लेकर प्रत्येक प्रश्न पर आएंगे। ठीक है, क्योंकि हो सकता है इससे रिलेटेड प्रश्न आएगा तो आपसे बन जाएगा। टाइफाइड किसकी वजह से होता है? स्यूडोमोनाज, स्टेफाइलोकोकस की बात करेंगे, बेसिलस की बात करेंगे, सेलमोनिला टाइफो की बात करेंगे। तो टाइफाइड किसकी वजह से होता है? सेलमोनिला टाइफो की वजह से होता है। डी ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, देखिए पहले दूसरे तीसरे पेपर में विटामिन से प्रश्न आया है, लेकिन आज के पेपर में विटामिन से प्रश्न नहीं पूछा गया है और किसी किसी कोई कहता पूछा गया, कोई कहता नहीं पूछा गया, यानी कि सभी का जो पैटर्न है एक ही नहीं आ रहा है, जो डेली एक ही टाइम पर एक ही पेपर नहीं आ रहा है, क्वेश्चन को अदला बदला जा रहा है। ठीक है, तो अगला प्रश्न है, पैलेना और स्कर्वी किन विटामिन की कमी से होता है? देखिए स्कर्वी तो आपने सुना होगा लेकिन आपके पैलेना नहीं सुना होगा। तो स्कर्वी सुना है कि विटामिन सी से होता है। ठीक है, तो विटामिन सी वाला हमारा देखिए सेकंड में स्कर्वी दिया गया है, तो सेकंड में देखिए सेकंड लाइन में विटामिन सी केवल बी ऑप्शन पर दिया गया है। ठीक है, तो पैलेना और स्कर्वी किस विटामिन से होता है? तो ये पैलेना अगर नहीं पता तो जान लीजिए विटामिन डी से हुआ है। ठीक है, एक चीज़ अगर हमें पता है तो हम इससे लॉजिकल बता सकते हैं। स्कर्वी बाद में दिया गया है तो विटामिन सी होता है, तो हमारा जो पैलेना है वह विटामिन बी हो जाएगा, यानी कि आप लोगों का बी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला प्रश्न दिया गया है कि निम्नलिखित में से वह पर्वत श्रेणी कौन सी है जो भारत में सबसे पुरानी है? हिमालय, विंध्याचल, अरावली या सह्याद्रि की बात करेंगे। तो ऐसी पर्वत श्रेणी जो भारत में सबसे पुरानी है वह कहलाती है अरावली। जी हाँ, अरावली एक ऐसी पर्वत श्रेणी है जो भारत की सबसे पुरानी पर्वत श्रेणी कहलाती है, वह है अरावली। अगला प्रश्न साथियों, दिवस सन वाले प्रश्न ज़्यादा आ रहे हैं, लगभग पाँच से छः प्रश्न आ रहे हैं। तो वन दिवस भारत में कब मनाया जाता है? सभी को पता होगा, जुलाई महीने की बात करेंगे और फर्स्ट जुलाई की बात करेंगे, वन दिवस भारत में मनाया जाता है, पहला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला प्रश्न साथियों पूछा जा रहा है कि आठ मई मनाया जाता है विश्व रेड क्रॉस दिवस, कॉमनवेल्थ दिवस, विश्व दूरसंचार दिवस, विश्व मानक दिवस। ये सारे दिवस पढ़ लीजिएगा, ऐसा नहीं कि ऑप्शंस पे दिया गया तो आपको पढ़ना नहीं है। रेड, कॉमनवेल्थ, विश्व दूरसंचार, विश्व मानक, ये चारों में से कोई पूछा जा सकता है। ठीक है, तो आठ मई को मनाया जाता है, क्या मनाया जाता है? तो आठ मई को जो है विश्व रेड क्रॉस दिवस मनाया जाता है, पहला ऑप्शन सही हो जाएगा।
अगला प्रश्न दिया गया कि आग खां कप का संबंध निम्नलिखित में से किस खेल के साथ है। देखिए आपको पता होगा कप या फीफा वर्ल्ड कप हो गया, कभी किस टाइप का प्रश्न पूछा जा रहा है, कभी किस टाइप का प्रश्न पूछा जा रहा है, ठीक है। और आज के प्रश्न की बात करें, आईयूसीएन का मुख्यालय है, ये प्रश्न आया हुआ है, ठीक है। और पोलो खेल किससे खेला जाता है, ये प्रश्न आया हुआ है, तो घुड़सवारी के द्वारा या घोड़े में बैठकर खेला जाता है, ठीक है। तो इसी टाइप का ये भी प्रश्न आ सकता है कि आगा खां कप संबंध निम्नलिखित में से किस खेल से साथ है, तो हॉकी के साथ है, नोट कर लीजिएगा। अगला प्रश्न है, सोलहवां प्रश्न है जो स्क्रीन पर है कि ए, मशरूम की खेती किसमें उपयोग नहीं होती है। अब बताइए, तो मशरूम की खेती जो है बायोगैस उत्पादन में उपयोगी होती है, कृषिगत अपशिष्ट पुनर्चक्रण में उपयोगी होती है, कैंसर की रोकथाम में उपयोगी होती है, ठीक है। लेकिन अनाज रोगों के जैविकी नियंत्रण में जो है मशरूम की खेती का उपयोग नहीं होता है। तो according to questions right option number B option हो जाएगा। किसी भी भाई बहन गृहिणी का किसी भी प्रश्न पर डाउट हो तो आपका कमेंट, आपका फीडबैक सर्वोपरि है, सर्वमान्य है। jaiswal sir अभिनंदन स्वागत करते हैं। सत्रहवां प्रश्न है साथियों कि ला नीना प्रशांत महासागर पर किस प्रकार से प्रभाव डालता है। ला नीला, यह आपने शायद हो सकता है नाम सुना हो, नहीं सुना है तो जान लीजिएगा। ला नीला प्रशांत महासागर किस प्रकार से प्रभाव डालता है? महासागर का खरापन कम, खारापन जो है कम कर देता है, जल का तापमान कम कर देता है, जल के तापमान को स्थिर कर देता है, या क्रिकेट की बात करेंगे या महासागर का खारापन बढ़ा देता है। सी ऑप्शन यहाँ पे मिसप्रिंट है, दूसरा ऑप्शन क्रिकेट आ गया है, ठीक है। तो ला नीला प्रशांत महासागर किस प्रकार से जो है प्रभाव डालता है, तो यह जल का तापमान कम कर देता है। जी हाँ, जो ना ली, ए, न, ए, ला नीना है यह प्रशांत महासागर पर है, यह जल के तापमान को कम कर देता है। अगला प्रश्न है साथियों जो दिया गया है कि मैग्नेटाइट खाली स्थान का एक अयस्क या खनिज है, बेरेलियम का है, क्रोमियम का है, मैग्नीज का है, कॉपर का है। लगभग इसी लेवल के प्रश्न जो है आपके पेपर, आपके एग्जाम पर पूछे जा रहे हैं, तो बेहतरीन कमेंट कीजिएगा। और आज एक मार्स या मंगल ग्रह से संबंधित प्रश्न पूछा गया है आपके ईवीएस में, ठीक है। तो इसके पहले एनालिसिस हमने किया है, जरूर उस वीडियो को देखिएगा, उससे समझ में आता है किस टॉपिक पे क्या चेंज हो रहा है। मृदा विज्ञान से प्रश्न पूछा गया है, ठीक है, विज्ञान के अभियंता से संबंधित, ठीक है, हमारे जो स्वदेशी लॉन्च हैं सैटेलाइट, उनसे संबंधित प्रश्न पूछा गया है। एक ईरान इराक का कोई एक सैटेलाइट है, इस्लाम से संबंधित नाम था, वह पूछा गया है। तो मैग्नेटाइट का एक अयस्क या खनिज है, वो हो जाएगा मैग्नीज। जी हाँ, माँ से मैग्ने, माँ से मैग्नीज, नोट कर लीजिएगा। जी हाँ, उन्नीसवां प्रश्न बेहतरीन प्रश्न आ चुका है कि एक्सराफ्थाल्मिया किसकी कमी से होने वाली बीमारी है। शायद आपने बीमारी भी ना सुनी हो, ऐसे ही आपके एग्जाम पर प्रश्न पूछे जा रहे हैं, ठीक है। तो एक्सराफ्थाल्मिया किसकी कमी से होता है? Vitamin A, B, C, D, सभी बताइएगा। तो एक्सराफ्थाल्मिया जो है किस विटामिन की कमी से होता है? विटामिन ए की कमी से होता है, नोट कर लीजिएगा।
अगला प्रश्न साथियों, मधुमेह रोगी द्वारा इस्तेमाल किए जाने वाले स्वीटेक्स में ऊर्जा की मात्रा होती है पाँच कैलोरी, दस कैलोरी, सौ कैलोरी, जीरो कैलोरी। अब जो देखिए मधुमेह वाले रोगी होंगे या उनके घर में होगा तो वो जान गए होंगे, ठीक है, अगर डिटेल या डॉक्टर्स के पास गए होंगे तो बताए होंगे कि मधुमेह रोगी द्वारा इस्तेमाल किए जाने वाले स्वीटेक्स में ऊर्जा की जो मात्रा होती है, डायबिटीज पेशेंट ध्यान दीजिए, डायबिटीज पेशेंट होंगे तो ये इस प्रश्न को कर लेंगे, ठीक है। तो मधुमेह रोगी या डायबिटीज रोगी जो व्यक्ति होते हैं उनके द्वारा इस्तेमाल किए जाने वाले जो स्वीटेक्स होती हैं उनमें ऊर्जा की मात्रा जो है जीरो कैलोरी होती है, ध्यान दीजिएगा। डी ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा। अगला प्रश्न दिया गया है कि निम्नलिखित में से कौन सा रोग दूध द्वारा फैलता है? जी हाँ, ऐसा रोग जो दूध द्वारा, अब देखिए दूध एक ऐसा है, देखिए पोषण वाला होता है, स्वास्थ्य के लिए माना जाता है। क्षय रोग हो गया, पीलिया हो गया, डिप्थीरिया हो गया, हैजा हो गया। जी हाँ, ऐसा रोग जो दूध द्वारा फैलता हो वह आपका रोग है क्षय रोग। जी हाँ, क्षय रोग ऐसा है जो दूध के द्वारा फैलता है, आपने सोचा भी नहीं होगा, ठीक है, सभी कमेंट कीजिएगा। मधुमेह होता है इंसुलिन की अधिकता में, इंसुलिन की कमी में, यकृत विकारों से या बिलिरुबिन की अधिकता से होता है। मधुमेह कहाँ पर होता है, या सॉरी मधुमेह होता है तो मधुमेह जो होता है इंसुलिन की कमी से होता है। किसकी? इंसुलिन की कमी से होता है। तो पेनिसिलिन की खोज किसने की थी सभी बताइएगा। पेनिसिलिन की खोज किसने की थी सभी कमेंट करके बताइए, जिनको भी पता हो पेनिसिलिन की खोज किसने की है, सभी फटाफट कमेंट कीजिएगा। जी हाँ, आपके कमेंट का इंतजार है। पाँच सेकंड को सभी का वक्त दिया गया है, पेनिसिलिन की खोज किसने की है। चलिए आपका कमेंट आ चुका है, बहुत बहुत धन्यवाद सभी मित्रों का। अब बात करते हैं अगले प्रश्न की। किसके लिए भारत के नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक मित्र दार्शनिक और मार्गदर्शक रूप में कार्य करता है? लोक लेखा समिति, प्राक्कलन समिति, वित्त मंत्रालय या सार्वजनिक उपक्रम समिति की बात करेंगे। तो किसके लिए भारत के नियंत्रक एवं महालेखक जो परीक्षक होते हैं, परीक्षक मित्र जो हैं, दार्शनिक और मार्गदर्शक रूप में कार्य करते हैं, वह लोक लेखा समिति की बात करेंगे। तो लोक लेखा समिति के लिए जो है भारत के नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक मित्र दार्शनिक और मार्गदर्शक के रूप में कार्य करते हैं, वह है लोक लेखा समिति के लिए। अगला प्रश्न है साथियों, निम्नलिखित में से कौन जो है भारतीय संविधान की प्रारूप समिति के सदस्य नहीं थे? तो आपको पता होना चाहिए कि doctor B R Ambedkar, Alladi Krishnaswamy और गोपाल स्वामी अयंगर, ये तीनों जो हैं भारतीय संविधान के प्रारूप समिति के सदस्य थे। लेकिन आपके राजेंद्र प्रसाद जी जो है यह भारतीय संविधान के प्रारूप समिति के सदस्य नहीं थे। तो क्या क्या नाम याद रखना है आपको? याद रखना है doctor B R Ambedkar, Alladi Krishnaswamy और गोपाल स्वामी अयंगर, ये तीनों भारतीय संविधान के प्रारूप समिति के सदस्य थे।
अगला प्रश्न दिया गया कि भारतीय संविधान के अनुच्छेद उनतालीस का जो है समान न्याय और निःशुल्क विधिक सहायता संदर्भित करता है। राज्य के राज्यपाल, राज्य के नीति निदेशक तत्व की बात करेंगे, संघ सरकार की बात करेंगे या भारतीय नागरिकों के मूल अधिकार की बात करेंगे। जी हाँ, सभी कमेंट कीजिएगा मेरे प्यारे प्यारे भाई बहन, गृहिणी, टीचर्स, ब्रदर्स, सिस्टर, सभी कमेंट कीजिएगा, क्योंकि सभी का सपना है गवर्नमेंट टीटी एग्जाम को फतेह करना। और जिस लेवल के प्रश्न आ रहे हैं इस लेवल में तो दिल दिल धड़कता है, जब भी एग्जाम सेंटर जाते हैं दिल धड़कता है, आज किस टॉपिक पे प्रश्न आएगा, आज कैसा प्रश्न आएगा। तो ये छोड़ दीजिए कैसा प्रश्न आएगा, आपकी तैयारी बेस्ट होनी चाहिए। आपको ये कहना पूछो कहाँ से पूछा जाएगा, मैं इसका आंसर दूंगा। आपकी ऐसी भावना होगी तो प्रश्न भी सरल आएंगे, ठीक है। तो अपने मन को उत्तेजित कीजिए, अपने मन को निराशा में नहीं, अपने को मन को सकारात्मक में बदलिए, ठीक है, पॉजिटिविटी में, में बदलिए, पॉजिटिव में बदलिए, ठीक है। तो जब आप पॉजिटिव रहेंगे तो प्रश्न भी आपको पॉजिटिव वाले मिलेंगे। चलिए प्रश्न की बात कर लेते हैं। भारतीय संविधान के अनुच्छेद उनतालीस का जो है समान न्याय और निःशुल्क विधि का विधिक जो है सहायता जो संदर्भित है वह राज्य के नीति ए, के निदेशक तत्व की बात करेंगे। बी ऑप्शन साथियों सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, संविधान सभा के मूल अधिकार उप समिति का अध्यक्ष कौन था? J B Kripa Kripalani, Rajendra Prasad, doctor B R Ambedkar, आपके गोपीनाथ बरो बरदोलई की बात करेंगे। तो संविधान सभा के मूल अधिकार उप समिति के जो अध्यक्ष थे साथियों वह आपके जेपी कृपलानी। पहला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला प्रश्न दिया गया है कि भारतीय संविधान की रचना के समय संविधान सभा का संवैधानिक सलाहकार कौन था? Jawaharlal Nehru, doctor Rajendra Prasad, B N Rao या डॉक्टर बी आर अंबेडकर। तो भारतीय संविधान के रचना के समय संविधान सभा का संवैधानिक जो सलाहकार थे वह बी एन राव थे। नोट कर लीजिएगा। जी हाँ, भारतीय संविधान की रचना के समय, किस समय? भारतीय संविधान की जब रचना हुई थी साथियों, उस समय जो है संविधान सभा के संवैधानिक सलाहकार और कोई नहीं बी एन राव। नोट कर लीजिएगा। दो तीन प्रश्न और हैं, इनको कंप्लीट करते हैं और इस प्रैक्टिस पेपर को कंप्लीट करते हैं। निम्नलिखित में से किसके द्वारा संविधान में उद्देश्य संकल्प लाया गया था? जवाहरलाल नेहरू, किरण देसाई, के नटवर सिंह, के एम मुंशी। तो किसके द्वारा संविधान में उद्देश्य संकल्प लाया गया था? सभी कमेंट कीजिएगा। तो हम बात करेंगे जवाहरलाल नेहरू। जी हाँ साथियों, जवाहरलाल नेहरू द्वारा जो है संविधान में उद्देश्य संकल्प लाया गया था। पहला ऑप्शन सही हो जाएगा। और किसी भी भाई बहन, गृहिणी, टीचर्स, बंधु, शिक्षक, शिक्षिका, कोई भी डाउट हो कमेंट कीजिए। आपका प्रत्येक कमेंट फीडबैक सर्वोपरि है, सम्मान है। और टेलीग्राम से अवश्य जुड़ें, अपना जो डेली एनालिसिस की पाएँ, क्वेश्चन भी आपको मिलेगा। टेलीग्राम, इंस्टाग्राम, फेसबुक पर जरूर फॉलो कर लीजिएगा। जी हाँ, अपने टीटी फैमिली को, क्योंकि आने वाली तैयारी जो बेस्ट होगी आपका MPTET के बाद ctet की तैयारी होगी, ठीक है, अदर टीटी एग्जाम की तैयारी होगी। तो एक शिक्षक बनने का सपना है तो इस परिवार से जुड़े रहें, शिक्षक के परिवार से जुड़े रहें। और क्योंकि दो प्रश्न और बचे हैं, कंप्लीट करते हैं और इस क्लास को कंप्लीट करते हैं। देखिए पेडागॉजी के प्रश्न चार या पाँच आ रहे हैं, तो चलिए पेडागॉजी के प्रश्न कर लेते हैं दो तीन। पर्यावरण अध्ययन के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन जो है गलत दिया गया है? कि पर्यावरण अध्ययन पर्यावरण के महत्व से अवगत कराता है। चूंकि पर्यावरण अध्ययन मनुष्यों से संबंध है इसलिए उसकी खोज की प्रकृति वैज्ञानिक नहीं है। यह पर्यावरण अध्ययन विश्लेषणात्मक और सृजनात्मक सोच के लिए नींव रखता है। यह पर्यावरण अध्ययन में ऐतिहासिक, भौगोलिक, आर्थिक और राजनीतिक आयामों से लेकर समाज के भी सरोकार शामिल होते हैं। तो पर्यावरण अध्ययन के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन गलत दिया गया है? देखिए चूंकि पर्यावरण अध्ययन मनुष्यों से संबंधित है इसलिए इसकी खोज की प्रकृति वैज्ञानिक नहीं, यह कथन गलत दिया गया है। तो बी ऑप्शन गलत दिया गया है, बाकी हमारे सही दिए गए हैं। अगला प्रश्न दिया गया कि पर्यावरण अध्ययन के विषय में निम्नलिखित में से कौन सा कथन गलत दिया गया है? कथन आइए पढ़ लेते हैं कि सामाजिक और भौतिक पर्यावरण द्वारा की गई पारस्परिक क्रिया का अध्ययन ही पर्यावरण अध्ययन है, या पर्यावरण अध्ययन शिक्षा के आधुनिक दृष्टिकोण के अनुरूप उप-, उपयुक्त नहीं है, या पर्यावरण अध्ययन एक परंपरागत विषय न होकर एक स्वतंत्र विषय है, या पर्यावरण अध्ययन का संबंध प्रत्यक्ष रूप से मानवीय संबंधों से है। देखिए पर्यावरण अध्ययन के विषय में जो कथन गलत दिया गया है कि पर्यावरण अध्ययन शिक्षा के आधुनिक दृष्टिकोण के रूप में उपयुक्त नहीं है, ऐसा नहीं है। आधुनिक दृष्टिकोण है तो इसमें पर्यावरण अध्ययन की शिक्षा जो है उपयुक्त नहीं, ऐसा कथन जो गलत हो जाएगा। तो according to question B option सही हो जाएगा। तो ये रहे तीस महत्वपूर्ण लाजवाब प्रश्न। ज़्यादा हमने आपके दो प्रश्न लगभग शामिल किए हैं आपके अंतरिक्ष से, बाकी जो कंसेप्ट के अकॉर्डिंग प्रश्न किए हैं, क्योंकि आने वाले एग्जाम पर हो सकता है अंतरिक्ष के क्वेश्चन कम करेंगे और बाकी जो टॉपिक है प्रश्न आएंगे। तो बहुत ही बेहतरीन आप लोगों का फीडबैक मिला तीस में से, सभी कमेंट कीजिएगा। और मैं आपके साथ jaiswal sir, सभी मित्रों को शुभ रात्रि है। जिनका कल एग्जाम है सभी को ऑल द बेस्ट है। बेहतरीन प्रिपरेशन के साथ, बेहतरीन एनर्जी के साथ जाइएगा, वादा करता हूँ सिलेक्शन लेकर ही आएंगे। जी हाँ, सभी लोग यहाँ पे कमेंट कीजिएगा। सभी मित्रों को जय हिंद, वंदे मातरम है। सभी मित्रों को शुभ रात्रि। जल्दी मॉर्निंग पर मिलते हैं आपके क्लास पर, एनालिसिस पर मिलते हैं। जय हिंद, धन्यवाद सभी का।